हवाई जहाज जिसे आज पूरी दुनिया एरोप्लेन के नाम से जानती है, पर क्या आप जानते हैं कि इसका आविष्कार कब हुआ? नहीं जानते तो आइए जानते हैं। हवाई जहाज बनने का आविष्कार तो बहुत पहले शुरू हो चुका था, परंतु इस आविष्कार की सफलता आरविल राइट्स और विल्बर राइट्स नामक दो भाइयों ने 17 दिसंबर सन 1903 में की और यह संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के रहने वाले थे। ये बचपन से ही बहुत कल्पनाशील थे। इस कल्पना को उड़ान तब मिली जब एक दिन उनके पिता उनके लिए उड़ने वाला खिलौना लाए और जब वे खिलौना टूट गया तो उनके मन में यह ख्याल आया क्यों ना इस खिलौने को हकीकत में बदला जाए, और फिर वे हेलीकॉप्टर बनाने की प्रक्रिया में लग गए। और जब उनके मन में ये ख्याल आया तब उनकी उम्र महज सिर्फ 11 साल व 7 साल थी। जब इस हवाई जहाज़ का परीक्षण किया गया तो इस हवाई जहाज़ का परीक्षण सफल रहा और इस विमान में 120 फीट की ऊंचाई पर 12 सेकंड की उड़ान भरी और इसका नाम राइट्स फ्लायर रख दिया गया। इस हवाई जहाज़ में 12 हॉर्स पावर का इंजन के साथ साथ इसका वज़न लगभग 180 पाउंड था। ऐसा इंजन तब इस हवाई जहाज़ के लिए पर्याप्त था। फिर इसको समय के साथ साथ नई नई तकनीकों से लैस किया गया और आज इसमें नए प्रयोग जारी हैं।